2004 से अब मैं राजनेती में हूँ, थोड़ा सा experience, थोड़ी सी समझ राजनेती के बारे में मुझ में है भाई और बहनों, राजनेतिक नेता 10-15 दिन में पैदा नहीं होता है राजनेतिक जो नेता होता है, जो सच्चा नेता होता है, वो मीडिया के टेलिविजन पर डिबेट्स में नहीं तियार होता है जो राजनेतिक नेता होता है, सालों लड़कर, संघर्ष करकर, पिटकर बनता है कॉंगरेस पार्टी के पास हीरों की कोई कमी नहीं है जरूर हमारी party पर आक्रमन करने के लिए, बिफेम करने के लिए, हमारे नेताओं के बारे में जूट बोला जाता है, मगर मैं आपको बता रहा हूँ, अपने experience से बता रहा हूँ, Congress party में हीरे भरे हूँ है, राजनेता को लड़ाई लड़नी पड़ती है, बहुत सारे राजनेत जी है, लड़ाई लड़ते हैं, जबर्दस्त लड़ते हैं, मगर नरेंद्र मोधी की लड़ाई लड़ते हैं, नवजोर सिंग जिन्दु जी को पैचाना, कि इस व्यक्ती में, जो मैंने evolution की बात की, नेता बनता है, इस व्यक्ती में perseverance है, ये व्यक्ती practice कर सकता है, अपनी जिन्दु जी के घंटे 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 दे सकता है, साल दे सकता है, उसके बाद commentator बने, उसके बाद comedian बने, उसके बाद राजनिता बने, चन्नी जी गरीब घर के बेटे हैं, गरीबी को समझते हैं, गहराई से समझते हैं, गरीबी से निकले हैं, और दिल में, खून में पं पंजाब चनि जी चीफ़ मिनिस्टर बने आपने नोद किया होगा पंजाब में सबसे बड़ा पोस्ट है आपको आहकार दिखा मतलब एक आहकार थोड़ा सवी आपको दिखा, जन्ता के बीच में जाते हैं, चीफ मिनिस्टर है, नरेंदर मोधी जी प्रधान मंत्री है, योगी जी चीफ मिनिस्टर है, जन्ता के बीच में जाते हैं, कभी आपने देखा, मोधी जी को जन्ता के बीच में जाते हुए, सड़क पे नरेंदर मोधी को, किसी क ये मदब करते हुआ आपने देखा है नहीं करेंगे वो प्रधान मंत्री नहीं है वो राजा है वो नहीं करेंगे मदब ये चीफ मिनिस्टर है ये गरेब के आवाज है गरेब की सौच है और ये पंजाब को मैं आपको बता रहा हूँ यह यहाँ चीफ मिनिस्टर बनने नहीं आए हैं, यह पंजाब को बदलने आए हैं, हम एक व्यक्ति का राज नहीं चाते हैं, आप जाएए दिल्ली चाहिए, चाहिए नरेंदर मोदी जी हो, चाहिए केजरिवाल जी हो, आप जाके पूछिए, वहाँ एक ही व्यक्ति की चलती हैं, कुछ बोला नहीं जा सकता, अगर राजा ने निन्ने ले लिया, तो बात वहीं खतम हो जाती है, पंजाब ऐसे नहीं चला जा सकता, पंजाब में अलग-अलग आवाजे हैं, अलग-अलग सोच हैं, और सब को एक साथ लेकर, सब के बात सुनकर, कॉंग्रेस पार्टी ह कॉंग्रेस पार्टी ने ये सालों के लिए करके दिखाया है, सब को हमें एक साथ लेते हैं, निया विजन देते हैं, पंजाब को एक निया रास्ता दिखाते हैं, एक बार नहीं, अनेक बार हमने किया है, तो ये फरक है हम में और उनमें, आपने कहा कि मुख्य मंत्री का न साइड नहीं किया मैंने क्या किया मैंने पंजाब के लोगों से पूछा मैंने हमारे कैंडिडेट से पूछा मैंने अपने कार्यकरताओं से पूछा मैंने युवाओं से पूछा मैंने वर्किंग ज़्यादा ज़रुरी है पंजाब के लोगों ने कहा हमें गरीब घर का चीफ मिनिस्टर चाहिए जो भूब को समझे जो गरीब यक्तियों के दिल में गबरात होती है वो उसे समझे कि पंजाब को उस व्यकति की जरूरत है मुश्किल डिसिजन था आपने असान बना दिया पंजाब के चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट चरंजीत सिंग चन्नी जी पंजाब को बदलने का विजन उस विजन को पूरा करेगी